नमस्कार साथियों, मैं हूं अनुराग मिश्रा, आप लोगों का इस वीडियो क्लास में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। साथियों, हम लोग जो बात करने वाले हैं वो है आपका जीव विज्ञान या कहें बायोलॉजी, और इसमें जो हम बात करने वाले हैं वो है आपकी कोशिका की संरचना। इससे पहले हम लोग सात जो भाग हैं वो देख चुके हैं, इसमें आठवां भाग है, चैप्टर नंबर जो है वो है आपका टेन, और इसमें जो हम बात करेंगे वो क्या करेंगे तो आइए देखते हैं। इसमें जो हम बात करेंगे वो होता है अंतःप्रद्रव्य जालिका क्या होती है, यानी कि endoplasmic reticulum क्या होता है, राइबोसोम्स क्या होता है, लायन काय या Lysosomes क्या होता है, सेंट्रोसोम्स या तारक काय या सेंट्रोसोम क्या होता है, इसकी खोज किसने की, यानी कि अंतःप्रद्रव्य जालिका, राइबोसोम, ये फलाना ढिमका, इनकी सबकी खोज किसने की, यह किन कोशिकाओं में पाए जाते हैं। राइबोसोम्स की उपस्थिति के आधार पर इनको हम दो भागों में बांट सकते हैं, एक तो होती है सपाट और दूसरी होती है खुरदुरी। सपाट अंतःप्रद्रव्य जालिका यानी कि स्मूथ इंडोप्लास्टेड इंडो endoplasmic reticulum, कणिकामय या खुरदरी अंतःप्रद्रव्य जालिका जिसको हम कहते हैं ग्रेनुलर ग्रेनुलर endoplasmic reticulum. इसके बाद यहाँ पर प्रोटीन की फैक्ट्री किसको कहा जाता है, अंतःप्रद्रव्य जालिका या endoplasmic reticulum के कार्य क्या हैं, राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन कण क्या होते हैं, राइबोसोम्स दो प्रकार के होते हैं, सेवेंटी एस राइबोसोम्स और एटी एस राइबोसोम्स। Lysosomes द्वारा किए जाने वाले कुछ प्रमुख कार्य देखेंगे। बाहरी कोशिकीय पदार्थों का पाचन या digestion of extra cellular materials के बारे में बात करेंगे। अंतःकोशिकीय पाचन क्या होता है, आत्मलयन क्या होता है, कोशिका विभाजन में सहायता करता है कौन आपका ये कौन, लाइसोसोम, ठीक है, समझ रहा ना। इसके बाद अपघटीय विकर या हाइड्रोलाइटिक एंजाइम क्या होता है, इसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। तो शुरू करने से पहले हल्की सी जानकारी और दे दूं, यदि आपको ये वीडियो पसंद है लाइक शेयर करना तो ना भूलें। साथ ही यदि आप नोट्स बनाना चाहें तो नोट्स बनाने, यदि नोट्स बनाना नहीं चाहते हैं, आप खरीदना चाहते हैं तो खरीदने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पर तीन तरह तरीके बता दूँ। एक तो आप इंस्टा मोजो से डाउनलोड कर सकते हैं, पेड वाला है। दूसरा आप WhatsApp पे मैसेज कर सकते हैं, आप वहाँ मैसेज करेंगे हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी जो कुछ भी लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं, मुझे मैसेज करें, वहाँ पर आपको कोई ना कोई जवाब दे देगा। जवाब देने के बाद आप वहाँ पर पेमेंट करें, आपको डिस्काउंट भी दिया जाएगा। इसके बाद आप फ्री चाहते हैं, कुछ पेज आपको फ्री भी मिल जाएंगे, तो वो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, आप टेलीग्राम से जाकर जुड़ सकते हैं, वहाँ से आप फ्री भी ले सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर ये छोटी सी जानकारी थी। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं आपका ये चैप्टर।
चलिए अंतःप्रद्रव्यीय जालिका के बारे में बात करते हैं। इसको हम इंडोप्लाज्मिक, ठीक है, रेटिकुलम भी कहते हैं। चलिए समझते हैं। इसकी खोज के आर पोर्टर ने अठारह सौ वो उन्नीस सौ पैंतालीस में की थी, ठीक है। इसकी खोज के आर पोर्टर ने 1945 में की थी। यह केंद्रक कला से लेकर कोशिका द्रव्य तक फैला हुआ था। अब केंद्रक कला कहाँ हो गई? अब केंद्रक मान लीजिए यह है आपका क्या है ये? कोशिका। कोशिका के अंदर केंद्रक, ठीक है, ये केंद्रक, ठीक है। अब कोशिका की ये जो सबसे बाहरी परत है उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं कोशिका कला या कोशिका झिल्ली। तो ये आपका केंद्रक है, केंद्रक का आखिरी परत होता है उसको हम कहते हैं केंद्रक कला या केंद्रक झिल्ली। तो ये मैंने कहाँ बताया, ये आपका केंद्रक कला से लेकर कोशिका कला के बीच में यह फैला हुआ रहता है। क्या कहते हैं इसको? अंतःप्रद्रव्यीय जालिका, ठीक। चलिए तो फिर से मैं बोल दूं, ये आपका केंद्रक, ये आपका कोशिका, तो ये कोशिका झिल्ली और ये केंद्रक झिल्ली। तो केंद्रक झिल्ली तथा कोशिका झिल्ली के बीच में आपका क्या पाया जाता है? अंतःप्रद्रव्यीय जालिका पाई जाती है, ठीक है। चलिए, सभी यूकैरियोटिक कोशिकाओं में यह पाया जाता है, लेकिन यह स्तनधारियों की जो कोशिकाएं होती हैं उसमें लाल रक्त कणिकाओं की कोशिकाओं में नहीं पाया जाता है। तो कोशिकाओं में होता है, लेकिन लाल रक्त कणिकाओं की कोशिकाओं में आपका अंतःप्रद्रव्यीय जालिका में नहीं, प्रद्रव्यीय जालिका नहीं पाई जाती है, ठीक है। यह जालिका जीवाणु तथा नीलहरित शैवालों में भी नहीं पाई जाती। अब पाई तो सब में जाती है यूकैरियोटिक कोशिकाओं में, लेकिन किन किन में नहीं पाई जाती है? मनुष्य की लाल रक्त कणिकाओं में, ठीक है, जीवाणुओं में जिसको हम बैक्टीरिया भी कहते हैं, नीले हरित शैवालों में यह नहीं पाई जाती है। यह लाइपोप्रोटीन की दोहरी इकाई झिल्ली से बनी हुई होती है, दोहरी मतलब डबल, ठीक है। चलिए, राइबोसोम की उपस्थिति के आधार पर इसको दो भागों में बांटा जाता है। किसको? अंतःप्रद्रव्यीय प्रद्रव्यीय जालिका को राइबोसोम की उपस्थिति के आधार पर दो भागों में बांटा जाता है, ठीक है। समझते हैं, जिनमें से एक होता है सपाट और दूसरा होता है खुरदुरी। अब सपाट और खुरदुरी को समझते हैं, अगर किताबी भाषा में समझते हैं तो उसको हम देखते हैं। सपाट मतलब, मैं आप लोगों को एक सेकंड, हाँ मैंने क्या बताया, सपाट जो होती है, सपाट अंतःप्रद्रव्य जालिका के बारे में बात कर रहे हैं, तो सपाट मतलब चिकना या स्मूथ, ठीक है, एकदम। इसकी बाहरी परत सपाट, ये अंतःप्रद्रव्य जालिका है, ये यहां पर देख सकते हैं, ये, ये अंतःप्रद्रव्य जालिका है ये। तो अंतःप्रद्रव्य जालिका की जो बाहरी परत होती है, अब कहाँ होती है बाहरी, ये है पूरा अंतःप्रद्रव्य जालिका मान लो, ठीक है, ये अंतःप्रद्रव्य जालिका है ना, तो इसका जो बाहरी परत है, ये बाहरी जो परत है वह चिकनी या सपाट होती है, ठीक। तो इसकी अंतःप्रद्रव्य जालिका की जो सपाट या चिकनी परत जो होती है, इसमें राइबोसोम नहीं पाया जाता, क्योंकि चिकना मतलब एकदम सपाट, एक भी बाल नहीं। तो क्या मान समझ में आया, इसकी जो बाहरी परत होती है या सपाट परत होती है उसमें राइबोसोम्स नहीं होता है। ये प्रोटीन का संश्लेषण भी नहीं करते, क्योंकि राइबोसोम का काम होता है प्रोटीन का संश्लेषण करना। जब राइबोसोम्स ही नहीं तो प्रोटीन का संश्लेषण भी नहीं, यानी कि प्रोटीन का संश्लेषण नहीं करते, यानी कि निर्माण नहीं करती, या फिर यह प्रोटीन संश्लेषण में भाग नहीं लेती। कौन सी? अंतःप्रद्रव्य जालिका का सपाट वाला भाग या बाहरी जो परत होती है, ठीक है। लेकिन यह लिपिड तथा स्टेरॉयड का संश्लेषण करता है। किसका करता है? लिपिड तथा स्टेरॉयड का संश्लेषण करता है। कौन? सपाट अंतःप्रद्रव्य जालिका। ठीक है, कणिकामय अंतःप्रद्रव्य जालिका के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखते हैं, हल्की सी नज़र डाल लेते हैं, देखते हैं इसकी आंतरिक परत यानी कि जो प्रद्रव्य जालिका होती है, इसके जो आंतरिक भाग होता है, यहाँ पर क्या होता है, राइबोसोम्स के कुछ कण पाए जाते हैं। इसके कारण ये खुरदुरी भी होती है। ठीक है, कणिका में या खुरदरी परत भी हम इसको कह सकते हैं। तो इसकी आंतरिक परत खुरदुरी होती है, इसकी सतह पर राइबोसोम्स मौजूद होते हैं, इसी कारण ये खुरदुरी होती है, क्योंकि किसी के कण होंगे तो भैया महसूस करेंगे तो खुरदुरा तो होगा ना। यह प्रोटीन संश्लेषण में भाग लेता है, यानी कि राइबोसोम्स का कार्य प्रोटीन संश्लेषण प्रोटीन का निर्माण करना होता है, इसलिए राइबोसोम्स को प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है। ठीक है, तो जो कणिका में अंतःप्रद्रव्य जालिका होती है वो क्या करती है, प्रोटीन का संश्लेषण करती है। सपाट वाले में राइबोसोम्स नहीं होता है, इसलिए वह प्रोटीन का संश्लेषण नहीं करते है, लेकिन किसका करती है, लिपिड तथा स्टेरॉयड का संश्लेषण करती है। चलिए अंतःप्रद्रव्य जालिका के हल्के से कार्य देख लेते हैं। कार्य मतलब वो क्या क्या काम करता है वो, आइए देखते हैं, थोड़ा सा जानकारी ले लेते हैं। यह कोशिका में कंकाल की तरह कार्य करता है, सब जानते हैं, क्योंकि उसको थोड़ा सा सहारा वगैरह देता है। कोशिका विभाजन के तल को निश्चित करता है, कितना करना है कितना नहीं करना है। जब विभाजन होता है तो उसके तल को निश्चित करता है। यह पदार्थ के अंदर बाहर आने जाने पर भी नियंत्रण लगाता है, कितना आना है, कौन सा माल आना है, कैसे क्या आना है। ठीक है, इसका खुरदरी जालिका वाला भाग प्रोटीन का संश्लेषण करता है, जबकि सपाट जालिका वाला ग्लाइकोजन संग्रह करने में मदद करता है। समझ में आ गया? चलिए इतना काफी है। अब बात करते हैं राइबोसोम्स के बारे में। राइबोसोम्स की चर्चा हुई। राइबोसोम्स खासकर कहाँ पाए जाते हैं? अंतःप्रद्रव्य जालिका में। कहाँ पर? आंतरिक वाले भाग में, जहाँ पर जो खुरदरा वाला भाग होता है वहां पर पाया जाता है। अब मैं राइबोस आप लोगों को मैं दिखा दूं हल्का सा, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये यहाँ पर ये ये राइबोसोम्स, ठीक है, इस तरह से। चलिए राइबोसोम्स के बारे में बात करते हैं। इसकी खोज सबसे पहले अठारह सौ वो उन्नीस सौ पचपन में मिस्टर पेलाडे ने की। क्या नाम था इनका? पेलाडे ने राइबोसोम्स की खोज की। यह गोल या फिर डमरू की आकृति का होता है। ये प्रोटीन तथा राइबोन्यूक्लिक अम्ल या आरएनए से बने हुए होते हैं। आरएनए तथा प्रोटीन की उपस्थिति के कारण इसको हम किसको, राइबोसोम्स को राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन भी कहते हैं या राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन कण भी कहते हैं। ये सभी जीवित कोशिकाओं में पाया जाता है, यानी कि राइबोसोम्स प्रोकैरियोटिक तथा यूकैरियोटिक दोनों प्रकार की कोशिकाओं में पाया जाता है। ये अंतःप्रद्रव्य जालिका में राइबो फॉरेन प्रोटीन से जुड़ा हुआ होता है, यानी कि endoplasmic reticulum जो होता है, यानी कि इसको अंग्रेजी में कहते हैं, इससे ये खुरदरे वाले भाग पर पाया जाता है, सपाट वाले भाग में नहीं पाया जाता राइबोसोम्स। ठीक है, चलिए बात करते हैं आगे इसी में। माइटोकॉन्ड्रिया, हरित लवक और केंद्रक में भी ये राइबोसोम्स पाया जाता है। फिर से बोल दे रहा हूं, माइटोकॉन्ड्रिया, हरित लवक और केंद्रक में राइबोसोम्स पाया जाता है, यानी अंदर प्रद्रव्य, अंतःप्रद्रव्य जालिका में तो पाया ही जाता है, खुरदरी वाली जो परत होती है, लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया, हरित लवक और केंद्रक में भी यह उपस्थित होता है। ठीक है, समझ में आ गया। इसके बाद राइबोसोम्स का कार्य की अगर बात की जाए तो राइबोसोम्स एमिनो अम्ल के द्वारा प्रोटीन संश्लेषण की क्रिया से प्रोटीन का निर्माण करता है। फिर से बोल दे रहा हूं, राइबोसोम्स का प्रमुख कार्य जो होता है एमिनो अम्ल के द्वारा प्रोटीन संश्लेषण क्रिया के द्वारा प्रोटीन का निर्माण करता है, या फिर इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि राइबोसोम्स प्रोटीन का निर्माण करता है, इसलिए राइबोसोम्स को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। राइबोसोम्स के कणों पर कोई भी झिल्ली नहीं होती है, ये ध्यान रहे, किसके कणों पर? राइबोसोम्स के कणों पर कोई झिल्ली नहीं होती है, क्योंकि पकाने के लिए क्वेश्चन उल्टे सीधे दे देते ना कि राइबोसोम्स पर झिल्ली होती है, बिल्कुल नहीं होती है, ना झिल्ली होती है ना बिल्ली होती है। तुरंत गलत क्वेश्चन है ये, फेंको इसको। इस तरह से आपको ध्यान रखना चाहिए। मैं इसलिए कर देता हूँ कि आप लोग थोड़ा सा इंटरेस्ट लिया करें, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि कोई सा भी साधन लो लेकिन सामने वाले व्यक्ति तक चीज़ पहुँचनी चाहिए, लेकिन तरीका थोड़ा अच्छा होना चाहिए। ये नहीं मैं पिज्ज़ा डिलीवर कर रहा हूँ तो वो फेंक के दूँ, मतलब थोड़ा तमीज़ भी होनी चाहिए। वैसे तमीज़ की कमीज़ मैंने पहनी नहीं है, लेकिन फिर भी कोशिश कर रही है, टेस्टिंग चल रही है मेरी, ये तमीज़ की कमीज़ पहचान पहनाने वाली, तो जैसे ही काम करने लगेगी वैसे मैं आप लोगों को बता दूंगा है, लेकिन थोड़ी मात्रा कम है उसकी, तमीज़ की कमीज़ वाली। चलिए आगे देखते हैं, राइबोसोम्स की बात करते हैं। राइबोसोम्स दो प्रकार के होते हैं, सेवेंटी एस प्रकार के राइबोसोम्स और दूसरा है एटी एस राइबोसोम। आइए देखते हैं, ये आकार में बहुत ही छोटे होते हैं, इसलिए माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, जीवाणु या फिर बैक्टीरिया में ये पाए जाते हैं। क्यों? इनका जो आकृति होती है वो छोटी होती है। फिर से बोलते हैं कहाँ पर पाए जाते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, जीवाणु और जीवाणु यानी बैक्टीरिया में ये पाए जाते हैं। दूसरा प्रकार जो है एटी एस राइबोसोम्स, ये आकार में बहुत बड़े होते हैं। ये बड़े तथा विकसित पौधों जैसे जीव जंतुओं की कोशिकाओं में और जितने बड़े बड़े जंतु होते हैं उनकी कोशिकाओं में ये पाए जाते हैं। कौन से? एस वो एटी एस प्रकार के राइबोसोम किसमें? बड़े जंतुओं में, और माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, जीवाणु और बैक्टीरिया में ये पाए जाते हैं। कौन से? Seventy S. चलिए लाइन काय के बारे में बात करते हैं। एक बात मैं आप लोगों को दिखा दूं, हल्का सा मैप, मैप में भी दिखा दूं, ये इसका मतलब ये इसके लिए मैप है ये, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसको ज़रूर ध्यान से देखें कहाँ पर कौन सा है, और एक एक चित्र अलग से बनाना मैं चाहता हूँ कि आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आपके दिमाग में ये फोटोकॉपी हो जाएगा। ये है स्वतंत्र राइबोसोम्स भी है, ये यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है, ठीक है। चलिए यहाँ पर संश्लेषण मैंने दिखा दिया आप लोगों को, ये एमिनो एसिड के द्वारा यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोटीन का निर्माण कर रहा है। आइए देखते हैं लाइन काय के बारे में बात करते हैं, लाइसोसोम्स जिसको हम कहते हैं। यहाँ पर लाइसोसोम मैं आप लोगों को दिखा दूँ, लाइसोसोम या लाइन का, ये बेटा आजा, ये यहाँ पर ये देख सकते हैं लाइसोसोम या लाइन का है, ठीक। इसको अगर बाहर निकाल लें तो ये इस तरह से दिखेगा, ये लाइसोसोम यहाँ पर है, इसको अगर बाहर निकालते हैं तो इस तरह से दिखेगा। चलिए समझते हैं। इसकी खोज 1974 में डी दुबे ने की थी। डूबे, दिल डूबा गाना सुना है ना, दिल डूबा दिल डूबा, तो वो डूबे वाला है ये, ये दुबे नहीं है कि पंडित जी वाला दुबे नहीं है, ये ध्यान रखे कोई खुश हो जाए कि भैया पंडित जी वैज्ञानिक है, ऐसा नहीं है। ये डूबे नहीं है, दुबे नहीं है, ये डूबे हैं। किसमें? वैज्ञानिक कार्यों में डूबे हुए व्यक्ति हैं, इसलिए इनको डूबे कहते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं लैनकाय या लाइसोसोम्स, इसकी खोज 1974 में डी डुबे ने की थी, क्योंकि ये डूबे हुए थे बहुत, तो उन्होंने ये खोज कर डाली, इसको कहते हैं लैनकाय, ठीक है। ये खासकर जंतुओं की कोशिकाओं में पाई जाती है। जंतु तो आप जानते ही हैं, इंसान भी एक जंतु ही है, ठीक है। चलिए, तो ये ज़्यादातर गोल या अनियमित आकार की होती हैं, यानी कि कभी-कभी गोल भी होती हैं, लेकिन ये अनियमित आकार की भी हो सकती हैं, कभी इस तरह की भी हो सकती हैं, कभी इस तरह की भी हो सकती हैं। तो एक इनका कोई निश्चित आकार नहीं है, लेकिन खासकर ये गोल होती हैं। ये एक परत वाली झिल्ली या थैली से घिरी हुई होती हैं, यानी कि मान लीजिए ये आपका लाइसोसोम है, उसके ऊपर एक झिल्ली है, ठीक, ये यहाँ पर देख सकते हैं झिल्ली, या इसको हम कह सकते हैं परत, ठीक। यह एक परत वाली झिल्ली या थैली से घिरी हुई होती है। इसका निर्माण गोल्जी काय या फिर अंतःप्रद्रव्य जालिका के द्वारा होता है। गोल्जी काय कहाँ पर है आपको यहाँ पर दिखेगा, मैं जूम कर दूं, ये आपका गोल्जी काय या फिर ये अंतःप्रद्रव्य जालिका, ये दोनों हैं, एक ये, ये, ठीक है। तो अंतःप्रद्रव्य जालिका या गोल्जी काय में होता है, ठीक है। यह ज्यादातर एंजाइम अभिक्रिया करने वाली कोशिकाओं में पाए जाते हैं, जैसे कि अग्नाशय है, यकृत, मस्तिष्क, थायराइड, गुर्दे, जैसे कि गुर्दे मतलब किडनी, थायराइड तो थायराइड होता ही है, मस्तिष्क, ब्रेन, यकृत, लीवर, ठीक है, और आपका अग्नाशय पैनक्रियाटिक जो होता है। चलिए यहाँ पर आप लोगों को दिख भी रहा होगा ये सब लोग। चलिए आइए समझते हैं लैनकाय के बारे में बात कर रही है। एंजाइम का ये इसमें विशेष महत्व होता है, क्योंकि ये उसका एंजाइम को हम हिंदी भाषा में बीकर कहते हैं, ठीक है, बीकर नहीं, इस तरह से बीकर, बीकर, ठीक है। चलिए, इस थैली में या लाइसोसोम में लगभग 50 से अधिक बीकर या एंजाइम होते हैं, जैसे कि प्रोटीएज, आपका राइबोन्यूक्लिएज, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिएज, फॉस्फेट, ये प्रमुख यहाँ पर क्या होते हैं, एंजाइम पाए जाते हैं। ये बीकर अवघट अपघटीय बीकर होते हैं, यानी कि हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स होते हैं, अपघट मतलब अपघट अपघटन कर दें, ठीक है, इस तरह के ये आ, क्या होते हैं, एंजाइम होते हैं। इनका पीएच मान की अगर बात की जाए तो इनका पीएच मान जो है वह 5 या कहें 5 होता है, ठीक है, समझ में आया कितना होता है, 5 होता है, ठीक।
ठीक, इसके बाद जब किसी कारण से लाइसोसोम के एंजाइम बाहर निकलते हैं तो ये एक्टिव होकर कोशिकाओं के अलग-अलग पदार्थों का क्या करते हैं, विघटन करते हैं। मैंने बताया था ये कैसे एंजाइम होते हैं, अपघटीय विकर या अपघटीय एंजाइम्स होते हैं, इसलिए ये क्या करते हैं, विघटन करते हैं। और कोशिकाएं भी क्या हो जाती हैं, विखंडित हो जाती हैं, टूट जाती हैं। या फिर हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि लाइसोसोम में मौजूद पाचनकारी विकर या का एंजाइम जब कार्बनिक पदार्थों से क्रिया करते हैं तो उन्हें तोड़ देते हैं, इसलिए लाइसोसोम को, लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली भी कहते हैं। थैली, आत्महत्या की थैली दो तरह की होती है, उसको दूसरी वाली हम बाद में बात करेंगे। कोई अगर बताना चाहे कमेंट करके तो खुशी होगी, क्योंकि मुझे तो लगता है कि ज़्यादातर लोगों को शर्म आती है, लेकिन जो साथी करते हैं उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि मैं जानता हूँ सपोर्ट करने वाले भी हैं मेरे पे। चलिए देखते हैं, मैंने क्या बताया कि लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली भी कहते हैं। लाइसोसोम कई रूपों में पाया जाता है, इसके इन गुण को लाइसोसोम की बहुरूपता कहते हैं, क्योंकि ब-, किसी के बहुत सारे रूप होते हैं तो उसको हम बहुरूपता कहते हैं। तो मैंने क्या बताया, लाइसोसोम कई रूपों में पाया जाता है, इस कारण इस इसके इस गुण के कारण इसको लाइसोसोम कहते हैं। लाइसोसोम का प्रमुख कार्य की अगर बात की जाए तो इसका पाचनकारी एंजाइम का स्रावण करना है, यानी कि वो यहाँ से निकलते हैं और सीधी सी बात है कि ये पाचन करना इसका प्रमुख कार्य कह सकते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। लाइसोसोम चार प्रकार के होते हैं जिन्हें हमें नहीं जानना है, प्राथमिक, द्वितीय, तृतीय, फलाना, ढिमका, ऐसे चार प्रकार के होते हैं जिनको बात नहीं करना जरूरत नहीं है। लाइसोसोम चार प्रकार के होते हैं जिनको नहीं जानना है। लाइसोसोम के द्वारा, एक सेकंड बेटा कहाँ पर है, हाँ, लाइसोसोम के द्वारा किए जाने वाले कुछ प्रमुख कार्य देख लेते हैं। लाइसोसोम का प्रमुख कार्य जो है कोशिकाओं के अलग-अलग भागों में अलग-अलग पदार्थों का पाचन करना। मैंने बताया लाइसोसोम का सबसे प्रमुख कार्य पाचन करना है। सबसे पहला बाहरी कोशिकाओं का पाचन करना, डाइजेशन ऑफ एक्स्ट्रा, ठीक है, सेल्यूलर मटेरियल्स, ठीक है। तो कोशिका में इंडोसाइटोसिस से प्राप्त किए गए पदार्थों का पाचन प्रथम लाइसोसोम की मदद से किया जाता है, जो कि कहां पर होता है, बाहरी पदार्थों का पाचन किसके द्वारा, प्रथम लाइसोसोम की मदद से। दूसरा है अंतःकोशिकीय पाचन, यानी कोशिका के अंदर पाचन करना। तो वो क्या होता है, कभी-कभी जब भोजन की कमी हो जाती है या हम खाना नहीं खाते हैं तो क्या होता है, वह कोशिक कोशिकाओं में के अंदर ही पाचन करने लगता है। तो लाइबोसोम कोशिका द्रव्य में मौजूद प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड का पाचन, पाचन कर देता है। जब हम पोषण पढ़ेंगे तब हम जानेंगे किस तरह से हमें ऊर्जा और कहाँ-कहाँ से मिलती है, ठीक है, समझ आ गया। मैं फिर से बोल दूं कि जब कोशिकीय, वो सॉरी, पहला मैंने क्या बताया, कोशिकीय पदार्थों का पाचन, पाचन जब खाना वगैरह खाते हैं तो उसका पाचन जब होता है तो वो क्या, वो क्या कहलाता है, इंडोसाइटोसिस से प्राप्त किए गए पदार्थों का पाचन।
दूसरा अंतःकोशिकीय पाचन, यानी कि कोशिका के अंदर पाचन। तो जब जैसे भोजन वगैरह या खाना वगैरह, भूख वगैरह लगी या कमी हो गई, तो वो क्या करता है, कोशिका के अंदर जो प्रोटीन मौजूद होता है, कार्बोहाइड्रेट मौजूद होता है, लिपिड्स जो मौजूद होता है, उसका पाचन करते हैं। दूसरा है आत्मलयन, Autolysis, ये चौथा कार्य है। जब जरूरत हो तो लाइसोसोम कभी-कभी अपने आप ही फटकर बीमार या रोगग्रस्त या टूटी फूटी कोशिकाओं को नष्ट कर देता है। फिर से बोल देता हूं कि जो लाइसोसोम होता है यह कभी-कभी अपने आप फट जाता है और क्या करता है, जो खराब कोशिकाएं हैं, बीमार कोशिकाएं हैं, टूटी फूटी कोशिकाएं, उनको क्या करते हैं, नष्ट कर देते हैं या खत्म कर देते हैं। कोशिका विभाजन में ये मदद करते हैं, Trigger of Cell Divisions, ठीक है। तो लाइसोसोम के फटते ही कोशिका विभाजन शुरू हो जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है तारक काय। तारक मेहता का उल्टा चश्मा नहीं है, ये तारक काय है। चलिए समझते हैं। सेंट्रोसोम या तारक काय के बारे में बात करते हैं। यह खासकर जंतुओं की कोशिकाओं में पाया जाता है। जंतु इंसान भी जंतु के रूप में ही जाना जाता है, इसलिए यह इंसानों में भी पाया जाता है। इसके अलावा कुछ पौधे जैसे कि शैवाल, कवक, मॉस की कोशिकाओं में पाए जाते हैं। ये हमेशा आराम को उल्टा काम करते हैं। ये जिन चीज़ों की जरूरत होती है वो नहीं है इनमें, और जो नहीं पाया जाता है तो सीधी सी बात है कि जानवरों से मिलता जुलता क्या है आपका शैवाल, कवक और मॉस, ठीक है। चलिए, तो मैंने क्या बताया, ये जंतुओं की कोशिकाओं में पाया जाता है। इसके अलावा जंतुओं कोशिकाओं के अलावा पौधों में नहीं पाया जाता, लेकिन पौधे के जो कुछ चीज़ें हैं जैसे कि शैवालों में, कवक में, मॉस में की कोशिकाओं में पाया जाता है, अन्य किसी में नहीं पाया जाता, ठीक। जब विभाजन होता है तो यह दो तारक केंद्र में बट जाता है और दो विपरीत दिशा में या फिर विपरीत ध्रुव पर चले जाते हैं, ठीक है, जैसे कि ये ऊपर और ये नीचे, ठीक है।
तो उम्मीद करता हूँ आपको ये जो वीडियो है वो पसंद आया होगा। इसी तरह से आप सपोर्ट बनाए रखें, इसी तरह से आप मेहनत करते रहें। तो अगली वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद और वंदे मातरम।